Hello friends, welcome to SkillBuzz. आज के वीडियो में हम लोग पांच तरीके सीखने वाले हैं जिससे आपके विंडोज़ 10 की परफॉर्मेंस पहले से कई गुना बेहतर हो जाएगी। आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल SkillBuzz को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल जाए और आप अपने स्किल्स को हमारे साथ इम्प्रूव करते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला तरीका है टेम्पररी फाइल्स को डिलीट करने का। टेम्पररी फाइल्स को डिलीट करने के लिए आप अपने कीबोर्ड पे विंडोज़ और आर बटन एक साथ प्रेस करें, जिससे ये रन कमांड ओपन हो जाएगा और यहाँ पर टाइप करें परसेंटेज टेम्प परसेंटेज, जैसा मैंने पहले से टाइप करके रखा हुआ है, और ओके पे क्लिक करें। इससे आपकी टेम्पररी फाइल्स का एक फोल्डर ओपन हो जाएगा। इसमें सारे फोल्डर्स को सेलेक्ट कर लीजिए बाय प्रेसिंग कंट्रोल ए और फिर सारे के सारे फोल्डर्स को डिलीट कर दीजिए। ये टेम्पररी फाइल्स होती हैं जिसकी हमें ज़रूरत नहीं होती है, बट इसमें से कुछ फोल्डर्स, कुछ फाइल्स हमारा कंप्यूटर यूज़ कर रहा होता है, तो इसमें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो फाइल्स कंप्यूटर यूज़ कर रहा होगा वो फाइल्स डिलीट नहीं होंगी। तो इसको डिलीट करने के लिए आपको प्रेस करना है shift delete. Again shift delete से कोई भी चीज़ परमानेंट डिलीट हो जाती है बिना रिसाइकल बिन में गए हुए। ये देखिए, ये फाइल मेरा कंप्यूटर यूज़ कर रहा है इसलिए ये नहीं डिलीट हुआ। इसलिए यहाँ पे हम लोग do this for all current items पे टिक करके स्किप पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद अगला तरीका है, अगेन आपको फिर से विंडोज़ आर प्रेस करना है और इस बार केवल टेम्प लिखना है, T E M P, press enter. ये टेम्प फाइल, अ, फोल्डर ओपन हो चुका है। इसमें अगेन हम लोगों को वही प्रोसेस करना है, select all, shift delete, enter, continue. जो जो फाइल्स कंप्यूटर यूज कर रहा होगा वो डिलीट नहीं होंगी, उसको स्किप कर दीजिए। इसके बाद हमें again Windows plus R press करना है और इस बार हमें लिखना है prefetch, P R E F E T C H, press enter. इन सभी फाइल्स को भी वैसे ही सेम प्रोसेस से हमें डिलीट कर देना है। जो फाइल्स यूज में है उसको स्किप कर देंगे। ये तो हुआ टेम्पररी फाइल्स को डिलीट करने का तरीका। दूसरा तरीका है टू डिसेबल स्टार्टअप एप्लीकेशंस। जब भी हमारा विंडोज़ ओपन होता है तो बहुत सारे एप्लीकेशंस जो होते हैं वो ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड में ओपन हो जाते हैं, जिसकी वजह से विंडोज़ का लोड टाइम बढ़ जाता है। इसको डिसेबल करने के लिए हम लोग सबसे पहले टास्क मैनेजर ओपन करेंगे। टास्क मैनेजर ओपन करने के लिए आप या तो कंट्रोल आल्ट डिलीट प्रेस कर सकते हैं या फिर इससे भी अच्छा शॉर्टकट है कंट्रोल शिफ्ट एस्केप। इससे आपका टास्क मैनेजर ओपन हो जाएगा। टास्क मैनेजर ओपन करने के बाद आप स्टार्टअप में जाएंगे। स्टार्टअप में जाने के बाद जैसा आप देख सकते हैं काफ़ी सारे प्रोग्राम्स जो हैं जो पहले से इनेबल मोड पर हैं। मैं इन सबको एक एक करके सेलेक्ट करूंगा और डिसेबल करूंगा ताकि ये सब विंडोज़ के साथ ओपन ना हो।
मेरा सजेशन रहेगा कि आप किसी भी तरह के एंटीवायरस को डिसेबल ना करें। चलिए, ये हो गया दूसरा तरीका। चलिए अब हम लोग अपने तीसरे तरीके की ओर बढ़ते हैं। तीसरा तरीका है डिस्क क्लीनअप। डिस्क क्लीनअप के लिए आप अपने लैपटॉप के कीबोर्ड पे विंडोज़ बटन प्रेस करें और डिस्क क्लीनअप टाइप करें। Press enter. After that click OK. इसके बाद सी ड्राइव को ऑप्टिमाइज करने के बाद आपका विंडोज सजेशन देगा कि आप अपने स्पेस में से 319 MB फ्री कर सकते हैं। आप ओके क्लिक कीजिए। ये ऑटोमेटिकली डिलीट कर देगा फाइल्स जो कि आपके टेम्पररी फाइल्स होंगे और रिसाइकल बिन्स भी इंक्लूडेड होगा इसमें। चलिए, तीसरा तरीका था ये। चौथा तरीका है एडजस्टिंग बेस्ट परफॉर्मेंस। इस प्रोसेस में आप अपने दिस पीसी के आइकन पर राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज में जाएंगे और एडवांस्ड सिस्टम सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे। इसमें जाने के बाद आप यहाँ सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपके पास पहले से ये ऑप्शन सेलेक्टेड होगा, let Windows choose what's best for my computer. इसको आप एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस पे क्लिक करके ओके कर देंगे। अगेन ऐसा करने से आपके विंडोज़ के सारे एनिमेशंस गायब हो जाएंगे। तो आपको ये, आपको ये डिसाइड करना है कि आप परफॉर्मेंस के लिए एनिमेशन सेक्रीफाइस करने को रेडी हैं या फिर नहीं। मैं आपको अप्लाई करके दिखा देता हूं। जैसा आप देख सकते हैं मेरे सारे एनिमेशंस गायब हो चुके हैं, किसी भी तरीके की कोई भी एनिमेशन नहीं है अब मेरे कंप्यूटर में। हमारा पांचवा तरीका होगा डीफ्रेगमेंट का। डीफ्रेगमेंट करने के लिए आप अपने लैपटॉप पे या पीसी पे विंडोज़ बटन प्रेस करेंगे और डीफ्रेगमेंट टाइप करेंगे। इसको सेलेक्ट करने के बाद आप सिंपली ऑप्टिमाइज पे क्लिक करेंगे और इसको होने देंगे। ये कुछ समय ले सक, कुछ टाइम ले सकता है। उसके बाद इसको क्लोज कर देंगे। ये पांच तरीके थे जिसको फॉलो करके आप अपने कंप्यूटर को पहले से कई गुना तेज बना सकते हैं। आपका पीसी पहले से कई गुना ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करने लगेगा। मुझे उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care and keep upgrading yourself. Thank you.